नमस्कार दर्शकों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे बेहद ही विशेष कार्यक्रम vedic guru में और मैं हूं आपके साथ उपेंद्र कौर। दर्शकों, आपके अंकों का आपके जीवन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। कैसे, वो आज हम आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से बताएंगे, तो कार्यक्रम बहुत ही ध्यानपूर्वक देखिएगा। और यह समस्त जानकारी आपको देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित है हमारी बेहद ही खास मेहमान। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं न्यूमरोलॉजिस्ट शीला पाठक जी की। तो आइए सबसे पहले मिलकर उनका स्वागत कर लें। नमस्कार मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार, नमस्कार, आप सबको नमस्कार।
मैम, वैसे तो आज इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं आपसे numerology पर बहुत सारी चर्चा करना चाहूँगी, बहुत सारी जानकारी अपने लिए और अपने दर्शकों के लिए प्राप्त करना चाहूँगी, लेकिन उससे पहले मैं आपसे यह जानना चाहूँगी कि आपने एक न्यूमरोलॉजिस्ट बनने की कैसे सोची और जब ये विचार आपके मन में आया तो यह विद्या आपने कहाँ से प्राप्त की?
numerology सीखने का मुझे मतलब हमेशा लगता था ये अंक अंक के माध्यम से, क्योंकि मैं ऐसे परिवार में पली बढ़ी हूँ कि जहाँ मेरे माता-पिता ज्योतिषी पर बहुत विश्वास करते थे और वे ज्योतिषी से मुहूर्त निकलवा कर और घर में किसी शुभ कार्य का शुभारंभ करते थे और वो कार्य अच्छा भी होता था, उसका जो वो सफलता मिलती थी उस कार्य में।
हम्म। हम्म।
जब मैं बचपन में ऐसे माहौल में मैं सुनती रहती थी कि उस ज्योतिषी के पास जाने से वो मुहूर्त अच्छा बताते हैं, तो मेरे मन में हमेशा उत्सुकता रहती थी कि, कि क्या विद्या है, कौन सी विद्या है जिससे कि वे इतना बता सकते हैं कि किस समय काम करना है और काम भी सफल हो जाता है।
हम्म। हम्म।
इस तरह मैं मेरे मन में रुचि थी और उत्सुकता भी थी, लेकिन बच्चों के मन में तो बहुत सारी उत्सुकताएं होती हैं। लेकिन जब मैं बड़ी हुई तो तब भी, भी मुझे हमेशा लगता था कि नहीं, ये हमेशा ये क्यों मुहूर्त के बारे में बात की जाती है, कहीं भी देखिए आपका आपको मुहूर्त की बातें सुनने को मिलती हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुझे बहुत इच्छा रहती थी हमेशा। तो मैं इस तरह जब सब अवस्था में सब पे रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, सबका कर्तव्य सबको करना पड़ता, निभाना पड़ता और करना भी चाहिए। तो इसको करते करते मैं टीचिंग प्रोफेशन में घुस गई और टीचिंग प्रोफेशन में रहते हुए भी मेरी रुचि और उत्सुकता बिल्कुल नहीं ख़त्म हुई। लेकिन उत्सुकता और रुचि होना तो ठीक है, लेकिन ये नहीं समझ में आया कि क्या सीखूं कि जिससे कि इसके माध्यम से मैं सारा जान पाऊँ। और मुहूर्त भी अंक में होता है, सब जगह अंक अंक अंक।
हम्म।
तो ऐसे ही हमारा जीवन चलता गया और समय बीतता गया। तो कोविड का समय आया, रिटायरमेंट का समय आ गया। तो कोविड में मुझे हमेशा रहता था कि कुछ तो अब ये समय है कि कुछ तो अच्छा करूं, जो रिटायरमेंट के बाद सब लोग कहते हैं कि याददाश्त कमज़ोर हो जाती है, आप कर नहीं पाते, बहुत आप हतोत्साहित रहते हैं। और मैं टीचिंग प्रोफेशन में थी और टीचर तो मुझे लगता है टीचर तो कभी हतोत्साहित नहीं हो सकता है। लेकिन मैं जब उसके माध्यम से मैं ऑनलाइन देखती रही तो मैं बहुत देखी, बहुत सारे इंस्टीट्यूट देखी, तो मुझे समझ में नहीं आया कौन सा लूँ, क्या करूँ। लेकिन मैं सबका रिव्यूज़ देखना शुरू की। रिव्यूज़ देख के भी देखा देखा कि All India Institute of Occult Science में अनेक विद्याएं, अनेक विद्याएं वहाँ सिखाई जा रही हैं। आपकी चॉइस है कि आप कौन सी विद्या सीखना चाहते हैं। तो मैं गूगल से नंबर लेकर और उनके इंस्टीट्यूट में कॉल की। वहाँ से मुझे पता चला कि दो दिन बाद ही वेबिनार है। मैं वेबिनार अटेंड की और वेबिनार के माध्यम से ही मुझे पता चला कि मैं जो ढूंढ रही थी मुझे मिल गया। यानी अंक शास्त्र में मुझे लगा कि मैं अच्छी तरह सीख सकती हूँ और मैं उसके लिए इंस्टीट्यूट में अपना रजिस्ट्रेशन कराई और मैं सीखना शुरू की। तो इस तरह मैं
तो इस तरह से आपका जो सफ़र है वो पूरा हुआ और हमें यह जानकर बहुत अच्छा लगा कि आपने हार नहीं मानी। हालांकि बचपन से ही ऑकल्ट की तरफ आपकी जिज्ञासा उत्पन्न हो चुकी थी, लेकिन वो कहते हैं ना, सीखने कोई की कोई उम्र नहीं होती।
जी। जी। बिल्कुल कोई उम्र नहीं होती।
आपने रिटायरमेंट के बाद जो है ऑकल्ट के बारे में पूरा अच्छे से समझा, सीखा और आज आप हमारे साथ यहाँ पर उपस्थित हैं हमारे दर्शकों को और हमें बहुत सारी विशेष जानकारी देने के लिए। तो देखिए दर्शकों, यदि आपका भी इंटरेस्ट है ऑकल्ट की तरफ, आप भी रुचि रखते हैं ऑकल्ट साइंस में यानी कि ज्योतिष शास्त्र में, तो यह विद्या आप भी प्राप्त कर सकते हैं।
जी।
All India Institute of Occult Science Delhi वो इंस्टीट्यूट है जहां पर आपको प्राप्त होगी बेहतरीन विद्या ऑकल्ट साइंस से रिलेटेड। तो यदि आप इस इंस्टीट्यूट से जुड़ना चाहते हैं तो डिटेल्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाई जा रही है। चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं।
एक विशेष बात बताना चाहूँगी मैं आपसे कि सबसे अच्छी बात इंस्टीट्यूट में, ठीक है, विद्याएं बहुत और लोग भी सिखाते होंगे, बहुत लोग मिल जाएंगे जो ढंग से भी सिखाते होंगे, लेकिन सिखाने के बाद आप, हमको लगता है हमको सारा कुछ आ गया, लेकिन जब हम परीक्षा देते हैं, जब उसकी पढ़ाई करते हैं, तो हम उसमें पारंगत होते हैं।
जी मैम, कुछ कहना चाहते हैं आप? हम्म। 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 हम्म।
तो इसमें सबसे और अधिक विशेषता जो स्पेशल एक की पॉइंट बताना चाहूँगी कि इनकी परीक्षा प्रणाली और इनके जो टीचर्स हैं, जो शिक्षक हैं और स्टाफ, वो बहुत विशेष रूप से उनका चयन हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ऐसा हुआ कि क्लास में का जो वीडियो होता है, जो क्लास होती है, वीडियो जिसकी वैलिडिटी लाइफ टाइम होती है कि स्टूडेंट जब चाहे उसका रेफरेंस ले सकता है और उसको सही रूप से याद कर सकता है और अच्छी तरह से कर सकता है।
हम्म, हम्म। हम्म।
एक तो ये बात है, और दूसरी बात ये है कि आप जो हैं ये, ये वीडियो जो है उनका हमेशा बहुत ही अच्छी तरह से जो मिलता है आपको, और बिना किसी की आप उनको फ़ोन कीजिए कि वीडियो भेज दीजिए हमको देखना है, ऑटोमेटिकली वीडियो हमारे पास 24 घंटे के अंदर आ जाता है, जिसका रेफरेंस लेकर हम बहुत सीख सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इतना हुआ numerology तो जो मैं सीख रही हूँ इनकी गुणवत्ता से मैं वास्तु में भी एडमिशन ली और वास्तु में काफ़ी आगे चली आई हूँ। और मुझे नहीं लगता था कि वास्तु भी इतना सरल हो सकता है कि वास्तु में तो आप ऐसा रहता है कि वास्तु जहाँ रहते हैं आपका, आपका ऊर्जा और आपका स्थान आपके अनुसार होगा तो और भी सफलता मिलेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये विशेष बात है।
मैम बहुत अच्छा लगा आपसे यह समस्त जानकारी प्राप्त करके, क्योंकि हम एक अच्छी शिक्षा तभी प्राप्त कर पाते हैं जब हमें बेहतरीन टीचर्स प्राप्त होते हैं। और All India Institute of Occult Science Delhi वो इंस्टीट्यूट है जहाँ पे बेहतरीन टीचर्स हमें मिलते हैं जो हमें अच्छे से समझाते हैं ऑकल्ट साइंस के बारे में, यह विद्या हमें देते हैं। बहुत अच्छे से आपसे हमें यह प्राप्त हुआ ज्ञान।
जी, जी।
अब मैं numerology के बारे में चर्चा करना चाहूँगी आपसे। हालांकि आपने बताया कि आप वास्तु के ऊपर भी स्टडी कर रही हैं, जब आपसे फिर भेंट होगी हम इस विषय पर भी आपसे चर्चा ज़रूर करना चाहेंगे, लेकिन आज हमारा विषय जो है numerology है, तो उस पर चर्चा करते हैं।
जी। जी, जी। जी, जी।
तो ऐसे में सबसे पहला सवाल मैं आपसे यही करना चाहूँगी कि numerology क्या है, हमारे जो दर्शक हैं वो किस तरीके से numerology को समझ सकते हैं साधारण शब्दों में?
numerology तो देखिए हम भारतवर्ष में रहते हैं, सबको पता है कि भारतवर्ष में है।
हम्म।
अब भारतवर्ष की संस्कृति इतनी रिच है कि जब से पृथ्वी का अस्तित्व है तब से हम अंकों के बारे में बात करते हैं।
हम्म।
जैसे त्योहार में ले लीजिए नवरात्रि, 9 फॉर्म्स ऑफ गॉडेस, सप्तऋषि, 7 नदियां, 7 म्यूजिक के नोट्स, 27 नक्षत्र इत्यादि इत्यादि। यानी हम जब से आंख खुला नहीं था हमारा पृथ्वी पर, यानी जन्म नहीं लिए थे, तब से ये अंक का प्रयोग भारतवर्ष में होता रहा और हर अंक को सुनते रहे, देखते रहे और पढ़ते रहे।
हम्म।
लेकिन अब बात होती कि numerology, numerology में भी आप यही सोचेंगे कि numerology मतलब कि अंक, अंक से कुछ संबंध होगा यहाँ पे, तो अंक का संबंध है मतलब अंक शास्त्र।
हम्म। हम्म।
और अंक शास्त्र में हम देखते हैं कि जिस दिन हम जन्म लेते हैं, ईश्वर हमको एक अंक के साथ भेजते हैं और उस अंक के आधार पर हम अपना जीवन यापन करते हैं और जहां मुझे हमको कमियां लगती हैं हम उसमें सुधार भी करते हैं।
हम्म।
जैसे किसी का date of birth है तो date of birth में भी देखिए, जैसे कोई पंद्रह को पैदा हुआ, किस महीने में पैदा हुआ, उस वो महीना, किस वार यानी किस दिन पैदा हुआ, किस सन में पैदा हुआ, तो ये सारा नंबर ही तो है। और नंबर की ये महानता है कि हम उसके आधार पर अगर उसके गुणों को जान जाएं तो हम अपना जीवन सुधार सकते हैं। ये है numerology.
हम्म। बहुत अच्छे से आपने हमें समझाया कि numerology kya hai और अगर हम अपने नंबर्स को पहचान जाए तो अपना जीवन बहुत अच्छे से व्यतीत कर सकते हैं, जीवन को सुधार सकते हैं।
जी। जी।
लेकिन इसी के साथ मन में एक सवाल आया, हमने अक्सर यह सुना है कि numerology में हम दो डिजिट का जो नंबर होता है हमेशा उसे सिंगल डिजिट में लेकर आते हैं, यानी कि एक से नौ अंक तक ही जो है हम ज्ञान प्राप्त कर पाते हैं कि जो भी अगर डबल डिजिट में भी नंबर है तो उसे सिंगल डिजिट में लेकर आएंगे और उसी से ही जो है पर्सन के बारे में पता लग सकेगा।
जी। जी। जी।
तो ऐसे में सवाल यह उत्पन्न हुआ है कि सिंगल डिजिट में क्यों लेकर आते हैं और एक से नौ अंक तक ही क्यों हमें ज्ञान प्राप्त होता है numerology के जरिए?
बिल्कुल सही आपने पूछा, ये बहुत अच्छी बात है। नहीं तो हमेशा सुनते हैं एक से नौ, एक से नौ, एक से नौ ये नंबर ही नहीं है।
एक से नौ।
नंबर जो है ये हमारे प्लैनेट्स हैं, प्लैनेट्स हैं जिनका हमारे जीवन पर प्रभाव पड़ता है।
हम्म।
प्रभाव, अच्छा प्रभाव भी पड़ता है, विपरीत प्रभाव भी पड़ता है और हमें मेहनत करना भी सिखाता है और हमें आलस छोड़ना भी बताता है, क्योंकि जीवन यापन सबको चाहिए कि हम अच्छी तरह से करें।
हम्म।
तो हमारा एक नंबर है, आपने बिल्कुल सही बोला है कि दो नंबर को जोड़कर हम लोग एक नंबर, जो हमारा सारा नंबर एक से नौ के बीच में आता है। तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि एक नंबर है सन का, यानी सूर्य का, दूसरा नंबर है चंद्रमा का, तीसरा नंबर है जुपिटर का। चंद्रमा जैसे हमारे मूड को, हमारे इमोशंस को बताता है, और सन जो है यानी सूर्य है वो राजा है, राजा जिसको बोलते हैं, तो राजा है। तीसरा तीन नंबर, तीन नंबर मतलब जुपिटर यानी देवगुरु बृहस्पति। चार नंबर है राहु, जिसको सब लोग बोलते हैं कि स्ट्रगलिंग प्लैनेट है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन ये बताइए कि अगर बिना मेहनत किए हमको जीवन में अगर कुछ प्राप्ति हो जाए तो क्या हम उसका भाव जान पाएंगे? लेकिन हाँ, अति हो जाता है तो ये बात है कि हम मेहनत करें और उपाय भी करें।
अब हुआ पांच नंबर। पांच नंबर हुआ बुध का। बुध मतलब शुद्ध, जो आप सुनते हैं बुध मतलब शुद्ध का मतलब वो बिल्कुल सही बात है। बुध होता है जो हमको बैलेंस देता है, हमारी जीवन को बैलेंस देता है। और ये नंबर है तो हर नंबर के साथ इसका किसी से ना काहू से बैर, किसी से बैर नहीं, ना काहू से दोस्ती, ना काहू से बैर, सबके साथ अच्छा व्यवहार है इसका।
हम्म।
तो पांच नंबर ये होता है। छह नंबर जो होता है हमारा बृहस्पति, सॉरी छह नंबर होता है हमारा शुक्र। शुक्र का मतलब है दानव गुरु, दानव गुरु। लेकिन आजकल के ज़माना में अगर सिक्स नंबर नहीं है तो आपको हमेशा मन में ललक रहेगी कि हमको भी ये उपलब्धि हो जाती। तो छह नंबर आपको देता है रिलेशनशिप, छह नंबर देता है आपको लग्जरी, छह नंबर देता है आपको अपॉर्चुनिटी। ये हुआ छह नंबर। अब हुआ सात नंबर। सात नंबर है मतलब केतु। केतु का मतलब है विजडम। आपको पता है राहु सिर का और विजडम यानी शरीर तगड़ा, आपको समुद्र मंथन की बातें पता ही होंगी, लेकिन विजडम का बस इतना जानिए कि विजडम होता है। तो वो और कभी-कभी डिसअपॉइंटमेंट देता है, लेकिन जब किसी और नंबर के साथ रहता है तो ये बाद में आपको पता चलेगा। आठ नंबर है शनि। सब शनि से डरते हैं, लेकिन शनि जैसे एक टीचर होता ना, स्ट्रिक्ट जो अच्छा टीचर होता है, वे चाहता कि हमारा जो विद्यार्थी है ऐसा बन जाए, ऐसा तपाता है वो और ऐसा बन जाए कि उसको जीवन में कष्ट मत हो। तो वही है। और जज भी हैं, उनको पता है कि आपने अच्छा कर्म किया है कि बुरा कर्म किया, तो कर्म के फलदाता भी हैं। तो अब कोई मेहनत ही नहीं करेगा तो शनि से तो डरेगा, लेकिन शनि का लोग डर ज़्यादा होते हैं। लेकिन शनि अगर ना हो तो आपके फाइनेंसेस, आपके ज़िंदगी में स्टेबिलिटी नहीं हो सकती। हाँ, ज़्यादा एट नंबर आ जाता है तो थोड़ा ज़्यादा स्ट्रगल हो जाता है, लेकिन आपको ये लगे कि राहु और शनि ना हो आपके ज़िंदगी में और आप बहुत आराम से ज़िंदगी जी लेंगे, तो ये मिथ्या है। अब हुआ नौ नंबर। नौ नंबर हुआ मार्स, जिसको मंगल बोलते हैं। मंगल में बहुत एनर्जी, बहुत एनर्जी है। हनुमान जी को मंगल से ही किया जाता है, इसीलिए जब मंगल आता है तो सभी को लगता है अरे मंगल हनुमान जी है ये, उनमें इतनी एनर्जी, एनर्जी का मतलब सबको लगता है नेगेटिव, नेगेटिव नहीं पॉजिटिव भी है। आप काम करके तो देखिए, आप तो मंगल का एनर्जी चैनलाइज कर लें अपना, तो नौ नंबर भी बहुत अच्छा नंबर है। जो लोग की डरते हैं कि मंगल है, मंगल नहीं, ऐसा कुछ नहीं, कोई नंबर, सब नंबर अच्छे हैं, कोई नंबर ना भयानक है ना बुरा है, बस आपके कर्मों पे आप जैसा काम करेंगे ये रहता है, वो नंबर आपको उसके अनुसार फल देता है। ये हुआ एक से नौ नंबर के प्लैनेट्स के बारे में।
का महत्व। बिल्कुल, बहुत अच्छे से मैम आपने हमें समझाया कि एक से नौ अंक तक ही हम क्यों लेते हैं और एक से नौ अंक किस ग्रह से अपना संबंध रखते हैं। लेकिन मैम सवाल मन में यह आया कि क्या हम अंकों के माध्यम से किसी व्यक्ति का व्यक्तित्व जान सकते हैं? क्योंकि हमें ना अक्सर यह रुचि रहती है कि जब हम किसी इंसान से भेंट करते हैं तो हमें यह जानना होता है कि इसका व्यक्तित्व कैसा होगा, क्या हमें इससे बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, या हमें अपने बारे में भी यह जानने की बड़ी उत्सुकता होती है कि हम अपने बारे में जानें। तो अंकों के माध्यम से हम क्या कुछ जान सकते हैं और क्या किसी व्यक्ति का व्यक्तित्व भी जान सकते हैं?
बिल्कुल, व्यक्तित्व तो हम जान ही सकते हैं, साथ साथ उसके भाग्य के बारे में जान सकते हैं, उसका विचार कैसा होगा, वो देखने में कैसा होगा, वह उसका कर्म कैसा होगा, कैसा व्यवहार होगा लोगों के साथ, मतलब इतना कुछ जान सकते हैं, बहुत सब कुछ जान सकते हैं हम व्यक्तित्व के बारे में।
हम्म। हम्म।
जैसे उसका डीओबी आपके सामने सबसे ज्यादा, उसका date of birth, date of birth जैसे मैंने लिया सपोज 19 मई 1970 लिया। 19 मई को जो पहला डेट होता है वह होता है आपका पर्सनालिटी नंबर, यानी कि व्यक्तित्व। अब मैं अभी बात की कि आप उससे भाग्यांक भी जान सकते हैं, उसके बारे में जान सकते हैं। तो उसका हम सबसे पहले डीओबी से एक तो पर्सनालिटी नंबर हम निकाल लेते हैं, दूसरा जो डेट, मंथ और ईयर तीनों को जो जोड़ लेते हैं तब हमारा destiny नंबर या भाग्यांक, भाग्यांक निकलता है, जिसे हम लाइफ पाथ नंबर भी बोलते हैं, जो हमारा 30 से 35 साल के बाद पूरा शुरू होता है। तो इससे हम व्यक्तित्व तो जान ही सकते हैं, बहुत सारी चीजें हम जान सकते हैं।
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छे से हमें समझाया कि डीओबी के माध्यम से हम किस तरीके से एक व्यक्ति का व्यक्तित्व जान सकते हैं और अन्य क्या-क्या हम जान सकते हैं किसी व्यक्ति के बारे में। आपने पर्सनैलिटी नंबर के बारे में भी हमें बताया और destiny नंबर के बारे में भी बताया कि किस तरीके से यह हमारे जीवन पर अपना प्रभाव डालते हैं और कैसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं ईजिली। लेकिन एक सवाल मन में आया, जब आप हमें ग्रहों के बारे में बता रहे थे नंबर से जोड़कर, तो आपने एक अंक के बारे में यह कहा कि वह राजा कह सकते हैं हम उसे, क्योंकि उसके जो स्वामी है वो सूर्य है।
जी।
तो अगर राजा की बात करें तो राजा के ऊपर तो कभी किसी का प्रभाव ज़्यादातर होता नहीं है। तो ऐसे में मैं एक इंसान की बात अगर करूं तो यदि एक नंबर उसके जीवन में सूर्य को रिप्रेजेंट कर रहा है तो ऐसे में क्या अन्य ग्रहों का उसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं होगा? उसके जीवन में क्या कभी कोई समस्या नहीं आएगी?
बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही बल्कि प्रश्न पूछा है कि ऐसा नहीं है कि सन को राजा तो बोलते हैं, लेकिन आपने एक कहावत सुनी होगी, संगति से गुण होते हैं, संगति से गुण जाएं।
हम्म।
इससे तो आप सहमत होंगे।
हम्म।
इसी तरह सूर्य जो है वो राजा है, सारे ग्रहों का राजा है, इसमें कोई शक नहीं है, कोई डाउट नहीं है। लेकिन अगर जैसे मैं सब ग्रहों के साथ उसको जोड़ के बताती हूं आपको, जैसे सूर्य और सूर्य एक एक नंबर के साथ हो, तब तो बिल्कुल राजा वो बिल्कुल अलग से ही पहचान में आएगा और उसका व्यक्तित्व ही निखरा हुआ रहेगा, उसका कार्य भी अलग से रहेगा, सफलता भी अलग से रहेगी और वो किसी के अंडर काम नहीं करना चाहेगा, बिल्कुल नहीं करना चाहेगा। लेकिन अभी और भी ग्रह हैं उसके साथ, एक के साथ अगर दो यानी मून यानी चंद्रमा, सूर्य के साथ चंद्रमा आ जाए तो चंद्रमा सॉफ्ट प्लैनेट होता है जो इमोशन का स्वामी होता है और इमोशंस चंद्रमा से आता है। तो ये भी चूंकि सूर्य यानी कि हम रानी की भी उपाधि दे देते हैं नंबर दो को, अगर एक के साथ है तो भाई राजा तो तगड़ा है, तो सूर्य तो तगड़ा है, तो रानी तो साथ में, जिंदगी अच्छी निभ, निभ जाएगी, ये भी ठीक है। अब एक यानी सूर्य और तीन नंबर यानी जुपिटर मतलब देवगुरु। भाई अगर राजा है और उसके साथ देवगुरु आ गए यानी जो नॉलेज देते हैं, तो उसको परेशानी नहीं होगी। अब बात रही जिससे सब लोग बहुत डरते हैं, सूर्य के साथ राहु। राहु स्ट्रगलिंग प्लैनेट है, उसको तो ये लगता है कि बस काम मेहनत करना है, नहीं करेगा तो नहीं मिलेगा। तो सूर्य का उतना ज्यादा प्रभाव नहीं रह जाएगा अगर राहु के साथ है तो। अब रहे एक के साथ नंबर फाइव, जिसको मैंने बोला था बुध और शुद्ध, यानी बुध बैलेंस का है। अब राजा आ गया, साथ में राजकुमार की पदवी दे दीजिए अगर नंबर फाइव है तो उसके साथ अगर आ गया तो उसको बढ़ने से कौन रोक सकता है, जीवन में बढ़ने से कौन रख, रोक सकता है, सफलता हासिल करने में कहाँ पीछे रह सकता है। क्योंकि राजा क्या होता है उसको थोड़ा कभी-कभी ईगो और इस तरह का, लेकिन बुध जो होता है ना वो बैलेंस करके रखेगा, नहीं राजा नहीं, ऐसे नहीं करना है हमको, हमको ऐसे व्यवहार करना है। तो ये बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। अब रहा एक और छः, जो हमारे शुक्र जी हैं, जो आजकल शुक्र प्रधान ही देश और सब पूरा हमारी दुनिया है। तो छह नंबर जो अगर सूर्य भी बिल्कुल वही है और छह नंबर में भी वही गुण है, लेकिन इनको चमक दमक सारा पसंद है, लग्जरी पसंद है, इनको ग्लैमर पसंद है, और ये हाँ रिलेशनशिप भी अच्छा रखते हैं, तो इनके साथ भी अच्छे रहेंगे ये, ठीक है। उनका वो इतनी गर्मी आ जाएगी, कभी-कभी मैरिज में थोड़ा सा रिलेशनशिप में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। अब रहा एक और सात, सात है केतु, वो बिना दिमाग के होते हैं उतने, वो विजडम है उनका, लेकिन बस तगड़ा, वो जिस ग्रह के साथ जाएंगे उसी तरह, यानी कि उनका अपना ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं रहेगा, तो इसलिए सूर्य का थोड़ा सा कम रहेगा इसमें कॉम्बिनेशन इन दोनों का। अब रहा एक और आठ, यहां मैं बोलूंगी कि थोड़ा ज्यादा संभलने की बात है। एक और आठ से बिल्कुल ऐसे रहता है, लेकिन हाँ numerology में इसका भी उपाय है, डरने की बात नहीं है। अब रहा एक और नौ, वाह वाह, एक और नौ का कॉम्बिनेशन तो पूछिए मत। ये सूर्य देवता राजा और एक हो गए सेनापति, तो राजा का क्या सेनापति के बिना काम चलता है? बिल्कुल नहीं चलता है। तो इसलिए एक और नौ जहां हों, उनके बारे में, सफलता के बारे में, उनके जीवन के बारे में, उनके हर प्रकार की समृद्धि के बारे में कुछ नहीं पूछना। बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया है। तो ये है हमारे सूर्य देव पर सब ग्रहों का असर।
का प्रभाव बिल्कुल बहुत अच्छे से आपने समझाया। हालांकि सभी ग्रह जो है सही प्रभाव ही देंगे सूर्य के साथ बैठकर। बिल्कुल 2 से 3 ग्रह है जिनका थोड़ा सा डरने की ज़रूरत है, लेकिन आपने बताया कि कुछ रेमेडीज़ के माध्यम से उसे भी बैलेंस किया जा सकता है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो देखिए दर्शकों, जीवन में ना हमारा ज्योतिष शास्त्र बहुत अहम भूमिका निभाते हैं। तो ऐसे में आप सबसे पहले अपनी कुंडली का आकलन कराइए, क्योंकि हम कई बार यह समझ नहीं पाते कि जीवन में जो समस्या आ रही है वो किस कारण से आ रही है, और हमारी कुंडली हमें यह बता पाती है कि हमारे जीवन में जो समस्या आ रही है वो किस कारण से आ रही है। और साथ ही साथ यदि आप ज्योतिष शास्त्र में रुचि रखते हैं, यह विद्या आप प्राप्त करना चाहते हैं, तो All India Institute of Occult Science Delhi वो इंस्टीट्यूट है जहां से आप जुड़कर बेहतरीन शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। कैसे आप इस इंस्टीट्यूट से जुड़ सकते हैं उसके लिए डिटेल्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाई जा रही है। चलिए इसी के साथ कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं। अब मैम, जब बात numerology की हो रही है ना, तो numerology में हमने लोशो ग्रिड के बारे में सुना है, तो इसके बारे में मैं आपसे और जानना चाहूँगी कि लोशो ग्रिड क्या है, कैसे ये वर्क करती है।
जी जी। लोशु ग्रिड जैसे एस्ट्रोलॉजी में होता है, हम कुंडली बनाने के लिए हमको ग्रिड की ज़रूरत होती है, वैसे ही हमारा लोशु ग्रिड में है, जहाँ पर हर ग्रिड में, ये नौ ग्रिड होता है, जिसमें हर ग्रिड में जो एक से नौ प्लैनेट्स की हम बात कर रहे थे और कर रहे हैं, वो उसमें उनका जगह स्थान उनको दिया जाता है कि किसका स्थान कहाँ होगा।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
वो लोशु ग्रिड है और उसी लोशु ग्रिड के आधार पर हम अपना किसी भी डीओबी का एनालिसिस करते हैं, यानी कि न्यूमरोसो न्यूमरोस्कोप बनाते हैं, जिसको हम चार्ट बोलते हैं, जिसको एस्ट्रोलॉजी में कुंडली बोलते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसको भी कुंडली है, ये भी हमारी है, लेकिन ये नंबर के आधार पर होता है, एक से नौ नंबर, मतलब हम उस सुधार करना चाहूंगी, प्लैनेट्स के आधार पर हमारा ये ग्रिड होता है, उसी के आधार पर हम अपना डीओबी उसमें डाल के और एनालिसिस करते हैं और आपके व्यक्तित्व, भाग्यांक, आप विदेश में रहेंगे कि नहीं, मतलब बहुत सारी चीज़ें आपके बारे में बताई जा सकती हैं और बिल्कुल सही इसका आकलन होता है। और अब इसको हम कैसे देखते हैं, हॉरिजॉन्टली देखते हैं और वर्टिकली देखते हैं। तो हॉरिजॉन्टल प्लेन में फोर नाइन टू जो आपका मेंटल प्लेन है, जो आपके बुद्धि को बताता है, थ्री फाइव सेवन इमोशनल प्लेन है जो दिल के आधार पर कौन काम करता है, एट वन सिक्स प्रैक्टिकल प्लेन है, एंड वर्टिकल प्लेन है फोर थ्री एट जो थॉट प्लेन है। ये प्लेन जिसमें होगा वो बहुत विजनरी होगा, जो आप हम सोच नहीं सकते हैं, वो कई साल आगे का सोच कर बताएगा और पहले तो उसको सोचेंगे, कहेंगे पता नहीं क्या बता रहा है, लेकिन वो इतना विजनरी होता है। अगर जिसमें नंबर है नाइन फाइव वन विल पावर, अगर वो कोई भी नंबर ना हो, केवल नाइन फाइव वन है, तो वो फर्श से अर्श पर जा सकता है। टू सेवन सिक्स एक्शन प्लेन, ये ज़्यादातर ये हमारे जो प्लेयर्स होते हैं उनमें देखने के लिए मिलता है। अगर प्लेयर्स ना हो तो ऐसा बंदा ऐसा डिसीजन लेता है कि बिना सोचे उसको ये अच्छा लगा, अच्छा मुझे अभी चाहिए, वो तुरंत वो लेना चाहेगा, बाद में बेशक पछताए। अब यही मैं आपको बताई थी। अब इसमें एक जो बता रही थी कि thought plane, will plane, action plane, mental plane, emotional plane, इसमें दो सक्सेस प्लेन भी होता है। सक्सेस प्लेन एक है हमारा फोर फाइव सिक्स, जिसको राजयोग भी बोलते हैं, राजयोग एक, एक है हमारा टू फाइव एट जिसको राज सक्सेस प्लेन टू, जो राजयोग टू उसको बोलते हैं। राजयोग टू में यानी प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, इससे आपका प्रोफेशन भी डिसाइड होता है, आप लैंड से जुड़ा काम करें, और अगर आपके पास प्रॉपर्टी ना भी हो तो आप खरीदेंगे तो आपको ये नंबर सपोर्ट करता है, क्योंकि बिना कर्म का तो कुछ नहीं चलता है, नंबर तो है ही, बिना सपोर्ट, ये सपोर्ट है सिस्टम हमारा।
ऐसे ही हमारा फोर फाइव सिक्स ये नंबर हमारा है, आप बहुत बड़े ओहदे पे बहुत आन बान शान से रहेंगे। अब मैं एक लेना चाहूँगी एक कि राजेश नाम का व्यक्ति जिसका डीओबी जो है वो डीओबी चौदह तीन पैंसठ लेती हूँ।
एग्जाम्पल
इसका नाम है राजेश, ठीक है, राजेश, राजेश डीओबी है उसका, डीओबी उसका four fourteen three nineteen sixty five. अब इसमें मैं निकालूंगी पहले इसका डेट, जिसको पर्सनालिटी नंबर जिसको बोलते हैं, ठीक है। पर्सनालिटी नंबर मैं नीचे रख ली, जगह की कमी है इसमें। पर्सनालिटी नंबर जो है इसका वन फोर फाइव हो जाएगा, ठीक है। इसका destiny नंबर जहाँ डी लिखती हूँ मैं वो हो जाएगा फाइव, जब पूरा जोड़ूंगी फाइव नंबर, यानी कि one four three one nine six five, ठीक है, फाइव आएगा। उसका एक आध कुआ नंबर, कुआ नंबर का भी इसमें योगदान होता है। कुआ नंबर आएगा इसका कि <clears throat> कुआ नंबर ये चूंकि मेल का है, ये मेल में, मेल में कुआ नंबर क्या होता है कि एनर्जी होती है हमारे जीवन में, वो एनर्जी हमारे साथ हमेशा रहती है, हमको गाइड करती है वो एनर्जी, इतना इंपॉर्टेंट है कुआ नंबर। तो और किस डायरेक्शन से मिलती है, क्या मिलता है, तो वही बिल्कुल वही नंबर आएगा वन से लेके नाइन तक का, और जो उसका प्रॉपर्टी है, जो उसका नेचर है, वही रहेगा उसमें। तो इसका कुआ नंबर मेल में होता है, तो केवल ईयर को हम ऐड करते हैं। जैसे इसका ईयर किए one nine six five, ten sixteen twenty twenty one आया, थ्री नंबर आया इसका। तो मेल होगा तो इलेवन से माइनस कर देंगे, और अगर फीमेल होगी तो ईयर वैसे ही प्लस करेंगे लेकिन उसमें फोर ऐड कर देंगे। तो जो राजेश का आया हमारा तीन नंबर आया, इसमें आ गया इसका एट, ठीक है। तो अब हम भरना शुरू करते हैं और एक और भी ध्यान देते हैं, जब हम इसमें भरते हैं तो जो हम <clears throat> टू डिजिट नंबर होता है और तो उसमें पी भी भर देते हैं और वो भी नंबर भरते हैं। तो चलिए इसी का हम नंबर लेते हैं। अब आपको पता है कि वन नंबर, यानी कि आपको पता है कि नीचे जो है वन नंबर आएगा, हम्म, वन नंबर, ठीक है। उसके बाद फोर नंबर, आपको पता है राहु का यहाँ जगह है, फोर नंबर आया। थ्री नंबर बिल्कुल यहाँ आया, ठीक है। नाइन, वन नंबर दोबारा उसी, अगर सेम नंबर बार बार आए तो उसी वाले कॉलम में लिखेंगे, उसी ग्रिड में लिखेंगे, कॉलम का मतलब। तो ये हो गया। अब नाइन आ गया, सिक्स आ गया और five number. How lucky Rajesh is, he has got this five number balancing number. Okay, और आ गया एट। अब देखिए सब एट से डरते हैं ना, एट से डरते हैं। अब राजेश का मैं देखना चाहूंगी, राजेश में देखिए कि एक राजयोग, एक राजयोग, ये आपका सक्सेस लाइन राजयोग आ गया, राजयोग है ये आ गया आपका राजयोग, राजयोग लाइन है, ठीक है, राजयोग वन आ गया, इसमें राजयोग आ गया। ये आ गया फोर थ्री एट जो आ गया, जो विजनरी की बात की थी, थॉट प्लेन, और एक नाइन फाइव वन, वाह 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 वाह, राजेश में एट नंबर तो है, लेकिन आप देखिए, आप देख सकते हैं, आपको दिखाई देगा कि ये देखिए विजनरी वाला थॉट प्लेन आ गया, ये राजयोग आ गया, ये विल पावर। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमारा चार्ट तो बहुत अच्छा होता है, कई बार बहुत होता है, अच्छा होता है, लेकिन जो उसका नाम में कुछ कमी होती है, और राजेश को मैं देख सकती हूँ कि इसका नाम जो है एट पर आ, आ, आ रहा है, और एट पर नाम आने से बस थोड़ा उसको हम चार नंबर पर ले आने की कोशिश करते हैं, एक, तीन, पाँच और छः। लेकिन यहाँ पे सावधानी की ज़रूरत है, यहाँ पर एक नंबर पर हम उसका नाम नहीं ले जाएंगे क्योंकि आठ है यहाँ पर, तो इसलिए एक पर नहीं है, तो उसके लिए क्या बचता है, तीन, पाँच और छः, बस।
हम्म।
तो उस पे नाम, क्योंकि प्लैनेट्स होते हैं, बस देखिए एस्ट्रोलॉजी में क्या numerology और इसमें विशेषता है कि एस्ट्रोलॉजी में हम एक बार नाम रख लिए तो हम उसमें चाहें कि कुछ उसमें एक अक्षर डाल दें तो कुछ हमारा प्लैनेट्स काम कर रहे, ऐसा नहीं होता है। numerology में ये ईश्वर ने तो जो हमारा date of birth दिया है उसमें हम कोई चेंज नहीं कर सकते, हम नाम में चेंज कर सकते हैं, जिससे कि एक प्लैनेट्स जो है थ्री फाइव सिक्स पर आया और उसका हम पर्सनालिटी नंबर के हिसाब से देखते हैं हम, तो उसको हम बिल्कुल उसी पर ले आएंगे और वहाँ पे हो जाए।
हम्म। जी। जी।
अब एक और बात है, इससे इस चार्ट से हम प्रोफेशन के बारे में जानेंगे, वो विदेश में रहेगा, जान जाते तो सब लोग हैं, लेकिन बहुत लोग अपना जीवन यापन करने के लिए जाते, लेकिन हमेशा स्ट्रगल करते हैं, कभी रह नहीं पाते, रहते भी हैं तो हमेशा परेशान रहेंगे।
जी।
तो क्या वे नंबर मौजूद है उनके उसमें?
हम्म।
तो ऐसी चीज आप हेल्थ के बारे में जान सकते हैं। और तो और पर्सनल ईयर, पर्सनल ईयर जैसे अगर मान लीजिए राजेश का पाँच नंबर आ जाए, चाहे उसका आठ नंबर हो, चाहे उसका कुछ भी हो नंबर, उसकी पर्सनालिटी और destiny, कोई फर्क नहीं पड़ता।
हम्म। जी।
अगर मैं एग्जाम्पल देती हूँ कि अगर पाँच नंबर आ गया तो भाई बल्ले बल्ले राजेश की जिंदगी, क्योंकि पा-, पाँच नंबर ही उसको सब बहुत कुछ, हाँ लेकिन उसमें प्रयास करेगा, उसको पता चल गया पर्सनल ईयर, तो प्रयास करता करते, करते करते उसको सारी चीजें मिल जाएगी।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन यहाँ भी एक रुकने की चीज है, इसमें मत खुश होइए थोड़ा सा।
इसमें क्योंकि numerology का बोल रही हूँ कि बहुत ही बड़ा हमारे में बहुत बड़ा योगदान है हमारे जीवन में, उससे हम महादशा निकाल सकते हैं, महादशा।
हम्म। जी।
और महादशा में हर महीने में कौन सा महीना सन का होगा, कितने दिन का, क्या, तो इससे क्या होता है, आप अपना जो भी कार्य करना हो, कोई आपको डिसीजन लेना हो, आप ले सकते हैं।
हम्म।
यही है numerology.
बिल्कुल।
और विशेष बात यह है कि numerology में नंबर के जानने के बाद हम अपना we can control our nature, that is the best part.
hmm. बिल्कुल, आपने बहुत ही अच्छे से, बिल्कुल बहुत अच्छे से मैम आपने हमें समझाया numerology के बारे में और बहुत विशेष जानकारी आज आपसे हमें प्राप्त हुई, हमारे दर्शकों को प्राप्त हुई।
Thank you,
आपने अपना कीमती समय दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
नमस्कार दर्शकों।
आप हमारे santvani channel को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें।